जैसे धुला हुआ आस्मान, जैसे खोए हुए सपने, अधखुली नींद, नंगी भूख और बेवसी, ये सब कुछ इन मध्यम रंगों में चमक रहा है। संभवता इनकी चमक के लिए रंगों का मध्यम होना ही लाजमी है। रोसी विग्यान एम संस्कृति केंदर में टंजे हुए ये कैनवस, जिन्दगी की कई पहलों की कहानी कहते हैं। ये रंग और छाया, जानी माने की तरकार ये सुरजीत की देन है। मुझे अभी भी फील होता है कि जो औरत है, चाहे वो पढ़ लिख दे ही है लेकिन उसको ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है। उसको अभी ज़्यादा बर्डन है घर का भी, बाहर का भी, पढ़ने के बावजुद भी उसको फैमिली का जो रिस्पॉंसिविल्टी है जो औरत पर ही आता है। औरत ही क्यों, यहां एक विशे प्रकृती भी है और प्रकृती की दो सरुषिस रचनाएं भी हैं, इस्त्री और पूरुष और उनके संबंद, आखिर अकिरा तो कोई नहीं, प्रकृती का निर्मार तो सबसे मिल कर होता है। नेचर के साथ जो इनसान का संबंद है, उसके उपर है। कुछ जो मेरी सेल्फ आटो बाइग्राफिकल पेंटिंग्स हैं, जो की मेरी जिंदगी से तालुक रखती हैं। फ्रॉम माई डायरी, यह है मेरी सेरिस। पिछले 20 सालों में सुर्जीत, रंग और छाया के कई सिंखलाएं तलास की हैं। एक नमूना ये भी है।